अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि Canva में बिल्कुल फ्री इस तरह का इमेज क्रिएट करें कि जिसमें एक लड़की कोई पैर मार रही है मोबाइल के फ़ोन के ऊपर और उसका शैटरिंग इफ़ेक्ट शो हो रहा है, तो आइए इस ट्यूटोरियल को देखिए। आप कोई सभी टेम्पलेट ले लें। मैंने इंस्टाग्राम टेम्पलेट लिया है, इंस्टाग्राम पोस्ट का टेम्पलेट लिया है। अब इंस्टाग्राम पोस्ट के टेम्पलेट में मैंने फ़ोटोज़ पे गई हूँ और मैंने जिम के अंदर जिम सर्च किया। तो जिम सर्च करने के बाद जो मुझे मुझे मुनासिब तरीन अपने लिए लगा था वो मैं पहले से अपने पास रख चुकी हूँ इमेज, और आपको भी यहाँ पे जो भी नज़र आएगा, मैं रिसेंटली यूज़ में जा रही हूँ क्योंकि ये मेरे पास, मैंने अपने पास पहले से ये रखा था। इसको मैंने क्लिक करके ड्रैग किया और ये जब ड्रैग करते हैं तो इसके साथ पोस्ट हो जाता है। साथ ही मैं इसको एक मरतबा और इस इमेज को अपने पास रख लूँगी यहाँ पे, क्योंकि मुझे इसे बाद में यूज़ करना होगा। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर जाएंगे पिक्साबे के अंदर, और पिक्साबे से मैंने जो है एक गर्ल का इमेज डाउनलोड किया था, उसका लिंक भेज दूँगी ताकि आप भी उसको डाउनलोड कर सकें। उस इमेज को मैंने रिमूव डॉट बी बी जी से उसका बैकग्राउंड रिमूव किया था और फिर मैंने इसको अपलोड किया इसी इमेज को, और ये वो लड़की है जिसको मैंने पिक्साबे से डाउनलोड किया इस इमेज को। ठीक है, इसको भी हम रख लेंगे अपने पास क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत होगी। फिर मैंने एक शैटर्ड ग्लास इमेज भी पिक्साबे से डाउनलोड किया, उसका भी रिमूव किया बैकग्राउंड, और उसको भी मुझे, इस इमेज को भी मुझे अपने पास रखना होगा क्योंकि इसकी भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी। अब Canva के अंदर हम एलिमेंट्स के अंदर जाते हैं। एलिमेंट्स के अंदर हम फ़ोन फ्रेम के अंदर जाएंगे। इनमें से देख लीजिए, ये वाला मुझे मुनासिब लग रहा है अपने लिए, मैंने इसको क्लिक किया और यहाँ पर हमने रख लिया। इसको अंदर हमको क्योंकि ग्लास को आ, के इमेज को फिट कराना है और अपने ये वाले इमेज को भी फिट कराना है। अब मैं इसको क्लिक एंड ड्रैग करके इसके अंदर फिट करा रही हूँ। अब यहाँ देखें कि ये दोनों इमेजेस आ गए हैं और मैं इस इमेज को एग्जैक्टली उतना ही ज़रा सा बड़ा करूँगी ताकि मेरे बैकग्राउंड इमेज डिस्टर्ब ना हो। और अब ये जो है लड़की, मैं इसको नहीं चाहती कि ये फ्रेम के अंदर फिट हो। देखें, अगर मैं फ्रेम इसको क्लिक एंड ड्रैग करूँगी तो ये फ्रेम के अंदर ही फिट होने लग जाएगी लड़की, जो कि मैं नहीं चाहती। मैं चाहती हूँ कि ये बिल्कुल बैक पे जाए और इस बैक के ऊपर ये इसकी इमेज बाहर नज़र आए। कंट्रोल की की को प्रेस कर रही हूँ और कंट्रोल की की को प्रेस करके इसको मैं यहाँ पर रख रही हूँ ताकि ये इस तरह से नज़र आए। अब ये लड़की जब यहाँ नज़र आ रही है, ये मैंने इस तरह से रखा। अब ये लड़की को मैं यहाँ पर करूँगी ताकि ये एट द बैक जाए। और साथ जब मैं अपने शटर्ड इमेज शटर्ड इमेज को हमने डाउनलोड किया था पिक्साबे से, इसका इमेज इसका भी बैकग्राउंड इमेज रिमूव किया मैंने और अपलोड्स में मैंने जाके इसको आ, इसके इमेज को रख लिया था। तो ये जो आपको बता चुकी हूँ कि ये इसका मुझे इमेज चाहिए और इसका इमेज में से मुझे ये वाला पार्ट चाहिए, सिर्फ ये वाला पार्ट। तो इस इमेज को पार्ट को मैं रखना चाह रही हूँ, उसको ज़रा सा बड़ा करूँगी ग्लास के अंदर, यानी कि वो इसके अंदर फिट आ जाए हमारे फ़ोन के आइकन के अंदर। फ़ोन की फ्रेम को मैं ज़रा सा और छोटा करूँगी ताकि ये बिल्कुल इसके मुनासिब साइज़ का हो जाए। अब यहाँ से इसको मूव करके हम इस तरफ ले जाते हैं ताकि किक ऐसे लगे कि अच्छा, कंट्रोल की की को ज़रूर प्रेस कीजिए। ये देखें, अगेन मैं इसकी किक को इधर दिखाना चाह रही हूँ यहाँ। और, और मैं मेरा क्योंकि ये वाला इमेज इसका इस तरह से निकल रहा है तो मुझे इस लड़की को के पैर को यहाँ लेकर आना है। कंट्रोल की की को प्रेस कीजिए, साथ ही फिर यहाँ पर आप अपने ग्लास को लेकर आइए। अब मैं इस लड़की के इमेज को दोबारा डुप्लीकेट करूँगी। ये देखिए यहाँ पे डुप्लीकेट करें ताकि इसका पैर जो पीछे है वो ग्लास के सामने नज़र आए और ऐसा इफ़ेक्ट आए जैसे कि ये लड़की हमारी किक मार रही है और किक इसकी बाहर आ रही है। तो ये मैंने इसका इमेज किया और सिर्फ इसका हमें फ्रंट पार्ट की टांग, ये किक का खाली पार्ट चाहिए जो कि ये हम क्रॉप करके निकाल रहे हैं।
ये हमारा किकिंग इफ़ेक्ट वाला इमेज आ रहा है, इफ़ेक्ट आ रहा है, लड़की पीछे है और हमारे पास ये पोस्ट आ गई है। मैं इस ट्यूटोरियल को यूट्यूब में भी पोस्ट कर रही हूँ और अब हम इस इमेज को डाउनलोड कर लेंगे। होपफुली आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। Thank you for watching. Subscribe करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को।